बागपत के बढ़ोत में घुर्चडी के दोरान हर्स फाइरिंग में बच्चे की गोली लगने से मौत के मामले में आरोपी उखको थाने से छोड़ने से गुसाई लोगों ने थाने का घिराव करते हुए जमकर हंगामा किया और पुलिस पर आरोपियों से मिली भगत करने का आरोप लगाया फिलाल पुलिस के धिकारी ने मामले में निस्पक्श जाच कर करवाई करने की बात कही है दरसल मामला कोतवाली बढ़ोत चितका है जहां की रमा कालोनी में रहने वाले रामनद सिंग का चौ crucial है बेटा अक्ष साल पहुंचे जहां डॉक्टरों ने उसे मरत घोसित कर दिया पीडिज पर जनों ने अग्जात लोगों खिलाब मुकदमा दर्श कराया था वहीं मामले की तफ्तीज में जुटी पुलिस ने सीसी टीवी फुटेज के आदार पर हर्स फारिंग करने वाले आरूपी युवक् पुलिस ने उसे जेल भेजे बगार ही मिली भगत कर छोड़ दिया जिससे गुसाय लोगों ने थाने का घेराओ कर पुलिस के खिलाब जम कर हंगामा की और पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए वहीं पुलिस के अधिकारी ने मामले की जांच कराकर सक्त कारवाई की बात कह ही आपको बता दें कि सुप्रीम कोट ने समारो में हर्स फारिंग करने पर रोक लगा रखी है लेकिन उसके बावजूद भी बागपद में हर्स फारिंग पर रोक नहीं लगपा रही है किस बात को ले के अंगामा कर रहे है आप हम इस बात को लेके अंगामा करने जो हमारा पेहले धिन मुजूरिम पकड़ा था उसको झोड़ जया दूसरे को यहांद मताई को दूसरे को भी दुद्वा दिया जिए सेवां किया हो बुता हमारे पर इनुह कह रहे कि यह जो है यह पर यह पतार साल का पुडधा जो हे वाल वाल उसकी गोली और यह पर तारे तमंचे की गोली बताओ का इंसाफ है कि लोग मिलने के लिया थे क्या थे तिन तारिक में बड़ात में हर्श फारिंग जिसमें एक चोज़े साम के बच्छे की मौत रोए थी स्कुर्मा रुली कर टेक जो अभी उक्ता हो इसके उज्जेश भिंदा गया है इस संदर्ब में कुछ लोग थाने पर आयते हमके करना कि एक दूसरा मुल्जेमी था जो इसमें इनवाल था इसके जियात की जारे जो सही हो इसका अंसरा करवाएंगी जाएगी है ठीक